लोकसभा 2024 के चुनाओं को देखते हुए बिपक्षी दल एक जूट होने की कोशिस में लगे हुए है। दिली में आज तमिलनाडू के मुख्य मंत्री और डीम के अध्यक्ष हमके स्टालिन की अध्यक्सता में एक महा सभा होने वाली है। इसमें करीब 20 दलों के नेताओं के शामिल होने की संभावना है। राजिस्थान के मुख्य मंत्री अशोक गहलोत जारखन के सीएम, हिमंत सोरेन और आरजडी अध्यक्ष तिजस्वी यादब भी इस मीटिंग में रहेंगे। लोग सभा चुनाओं से पहले विपक्षी को एक जोट करने के लिए डियम के दूसरी बार इस तरह की कोशिस कर रही है। बताने के तमिलनाडू के मुख्य मंत्री और डियम के अध्यक्ष हमके स्टालिन के सत्तरवे जनम दीन पर चिन्नाई में हुए समारोह में विपक्ष के नेता एक जोट हुए। यह बाद में तै कर लेंगे कि प्रधान मंत्री कौन बनेगा। जागो एक जूट हो जाओ और एक ऐसे राश्ट्र का निर्मान करो जहां हम सभी सम्मान और शांती से रह सके। भारत के लोग ही देश को मजबूत बनाते हैं आईए हम एक साथ मिले और सदभाव से काम करे। अब्दुल्ला ने स्टालिन से कहा कि भारत मुश्किल में है लोकतंतर और सम्मिधान को खत्रे में डाला जा रहा है। मुझे उम्मीद है कि आप न केवल तमिलनाडू की सेवा करने के लिए बल्कि पूरे भारत की सेवा करने के लिए लंबे समय तक जियेंगे। इस अबसर पर बिहार के डिप्टी सीम तेजस्वी आदव ने कहा कि लालू जी ने हमेशा कहा है कि यह आपातकाल नहीं बल्कि अगोशित आपातकाल है इसलिए हमें लड़ने की जरूरत है हम उन्हें हरा सकते हैं और यह कोई बरा काम नहीं है हमारा एजेंडा बिरोजगा सरकारी महगाई संविधान को बचाने का है आज सभी संविधानिक संस्थाओं को हाई जैक कर लिया गया है हमने देखा है कि वर्तमान सरकार संविधान के नियमों का पालन नहीं कर रही है जुरो दिख्चान से करो फरी खोद को स्ट्रेस से गूगल प्ले स्टोर से दिख्चान से आप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मज़ेदा दिख्चान देता है टोफिक वाइज वीडियो विध अनिमेट विजूल और कॉंसिप्ट बाइज स्टडी मैटेरियल